सोचिए अगर आपके साथ ऐसा हो तो आप क्या सोचेंगे? आखिर वो कौन है जिसने धमकी भरा पत्र छोड़ा है? आखिर वो कौन है जिसने मरी हुई मुर्गी घर के आंगन में फेंक कर चला गया है? वो कौन है जिसने नींबू काट कर फेंका है और साथ में मिर्ची भी रख दिया है? उस धमकी भरा पत्र को देखने से लगता है कि किसी लड़के ने लिखा है और लड़के ने छत्तीसगढ़ी में लिखा है। छत्तीसगढ़ी में लिखना बड़ा टफ होता है। दूल्हे के साथ मारपीट होती है, मारपीट वा-, करने वाला कौन है ये दूल्हे तक को नहीं मालूम। इसके अलावा दूल्हे का कान भी काट देते हैं मारपीट करने वाले वो लोग। सुन बेटा, वो लड़की ऊपर दोष है, वो लड़की ला एक बार लाए हस त अतना हादसा हो गए, वो लड़की ऊपर गिरहा बाधा है। नमस्कार, जय जोहार, जय chhattisgarh. जो कहानी आपको बताने वाला हूं आपको देखकर लगेगा कि कोई अंधविश्वास है। अंधविश्वास इसलिए भी लगेगा कि वाकई में जो चीजें हुई हैं, घर के बाहर मरी हुई मुर्गी, कटा हुआ नींबू और मिर्च, साथ ही एक धमकी भरा पत्र जिसमें लिखा है कि अगर तुम उस लड़की को लेकर आते हो तो तुम्हारी मौत हो जाएगी, उसके ऊपर ग्रह नक्षत्र है। ये बड़ा धमकी भरा पत्र लिखा गया है बिलासपुर जिले के सीपत थाने के देवरी गांव में वृंदा केवट के घर के बाहर। वृंदा केवट दर, दरवाजा खोलते ही सुबह की शुरुआत उनकी इसी चीज से होती है। सोचिए अगर आपके साथ ऐसा हो तो आप क्या सोचेंगे? आखिर वो कौन है जिसने धमकी भरा पत्र छोड़ा है? आखिर वो कौन है जिसने मरी हुई मुर्गी घर के आंगन में फेंक कर चला गया है? वो कौन है जिसने नींबू काट कर फेंका है और साथ में मिर्ची भी रख दिया है? बड़ी हैरानी की बात है, क्योंकि आज इस घटना को समझना है तो हमको छह महीने पहले जाना पड़ेगा। छह महीने पहले वृंदा केवट के बेटे की शादी होती है जांजगीर चांपा के लड़की के साथ में। शादी होती है, बारात जाते हैं, बारात से वापस भी आ जाते हैं। चौथिया भी आती है। chhattisgarh में चौथिया का कल्चर है कि लड़की वाले लड़के के घर आते हैं। चौथिया आकर चली गई, लड़की को भी लेकर चले गए, लेकिन वो लड़की दोबारा वापस नहीं आई। वापस इसलिए नहीं आई क्योंकि दूल्हा जो वृंदा केवट का बेटा है वो ही अपने साथ उसे लेकर नहीं आया। शादी के चार दिन बाद लड़की के घर में एक दीवार पर जो नोट लिखा होता है वो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। स्क्रीन पर वही लिखा है दूल्हे के लिए। इसके साथ एक और चीज हुआ था, दूल्हे के साथ में मारपीट हुई थी दूल्हे के घर में, यानी कि सीपत इलाके के देवरी गांव में। दूल्हे के साथ मारपीट होती है, मारपीट वा-, करने वाला कौन है ये दूल्हे तक को नहीं मालूम। इसके अलावा दूल्हे का कान भी काट देते हैं मारपीट करने वाले वो लोग। ये तो पता है कि एक से ज्यादा लोग थे, ऐसा उसने पुलिस को बताया है कि एक से ज्यादा लोग थे जिन्होंने उसके साथ मारपीट की थी और कान भी काट कर चले गए थे। बड़ी हैरानी होती है भाई, भला कोई मारता है पीटता है, लेकिन कान कौन काटता है?
ये सवाल अभी भी सवालों के घेरे में है। पुलिस भी अभी तक इसके जवाब भी ढूंढ नहीं पाई है। पुलिस कह रही है कि हम इसकी जांच कर रहे हैं। वृंदा केवट के घर वालों को कहना है पुलिस तक मामला गया था, पुलिस एक दिन आई जांच करने के लिए, लेकिन उसके बाद ठंडे बस्ते में हमेशा की तरह। छह महीने पहले की बात है, ये सब घटना हुआ। शादी के चार दिन बाद दुल्हन के घर यानी कि लड़की के घर भी दीवार में वो नोट लिखा होता है जो आ, दो दिन पहले लिखा हुआ था, और इसके साथ दूल्हे के साथ मारपीट होती है। ये सब कुछ बीत गया और इसी डर से उसने दुल्हन को कभी घर नहीं लाया। वृंदा केवट का बेटा अपनी पत्नी को कभी घर लेकर नहीं आया। उसके छह महीने बाद यानी कि बीते रविवार को जो घटना हुआ उसे भी आप जानिए कि क्या हुआ। वृंदा केवट रोज की तरह दरवाजा खोलता है सुबह उठकर, और दरवाजा खोलते ही सबसे पहले उसको आंगन में नजर आता है एक मरी हुई मुर्गी, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसके साथ ही नींबू, मिर्च और एक धमकी भरा पत्र। उस धमकी भरा पत्र को देखने से लगता है कि किसी लड़के ने लिखा है और लड़के ने छत्तीसगढ़ी में लिखा है। छत्तीसगढ़ी में लिखना बड़ा टफ होता है। हिंदी में आप इजी लिख लोगे, जो धमकी दो चाहे कोई भी बात हो, कोई भी बात को लिखना हो तो आप हिंदी में बहुत आसानी से लिख लेते हो। अगर लेकिन इसी शब्द को छत्तीसगढ़ी में लिखोगे तो थोड़ी सी आसानी नहीं होती, बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। छत्तीसगढ़ी में क्या लिखा है ये भी आपको पढ़ के मैं बताता हूँ। और उस पत्र के ऊपर में तीन मिर्ची रखी हुई हैं, बंधन छीते हुए हैं और एक नींबू रखा हुआ है पत्र के ऊपर में। लिखा है सबसे पहली लाइन एक सादे कागज में, जो अमूमन स्कूल में जो बच्चे यूज करते हैं उस तरह की कॉपी है। जय माँ काली पहली लाइन है उसकी। और उसके बाद जो लिखा है, सुन बेटा ते लड़की ऊपर, तोर लड़की ऊपर दोष है। सुन बेटा वो लड़की ऊपर दोष है, वो लड़की ला एक बार लाए हस त अतना हादसा हो गए, वो लड़की ऊपर गिरहा बाधा है। अगर ते तय अगर तय वो लड़की ला लाबे ता तो तोर मरना तय है। इसके बाद अतना बड़े हादसा होए के बाद भी नहीं हुई ता ते देख ले। अगर और क्या लिखा है, भलाई बहुत कुछ लिखा है, मतलब उसमें ऊपर में निबंध लिखा गया और आ, मिर्ची रखी हुई है, इसलिए समझ नहीं आ रहा है। और ता होवे और लड़की ला मत लावे, नहीं तो तोर, नहीं तो तेला, नहीं तो तोला, पता नहीं कुछ और लिखा हुआ है, उसको स्पष्ट नहीं आ रहा है। तो ये धमकी भरा पत्र है। मतलब सोचिए, छत्तीसगढ़ी पढ़ने में भी मुश्किल होती है और वैसे ही छत्तीसगढ़ी लिखने में भी बड़ी मुश्किल होती है। तो ये धमकी भरा पत्र कौन लिखा है, ये अभी भी सवालों के घेरे में है। छह महीने पहले दूल्हे के साथ मारपीट होती है, दूल्हे का कान काट दिया जाता है और छह महीने बाद दूल्हा के घर में बिलासपुर जिला के सीपत इलाके के देवरी गांव का रहने वाला है वृंदा केवट। और उसके घर में उसके बेटे जो इसकी शादी हुई थी छः महीने पहले, उसके घर के बाहर में ये धमकी भरा पत्र कौन लिखता है अभी भी सवालों के घेरे में है। लेकिन पुलिस जिस जिस दिशा में जांच कर रही है, जिस एंगल से जांच कर रही है, उससे ये लग रहा है या तो लड़की का कोई बॉयफ्रेंड होगा या तो लड़की का कोई चाल होगी, ऐसा कह सकते हैं। क्योंकि जो चीजें हो रही हैं इससे स्पष्ट है कि लड़की का कोई अगर कोई बॉयफ्रेंड होगा, अगर कोई बॉयफ्रेंड होगा तो वो नहीं चाहता कि लड़की ससुराल जाए, और इसीलिए शादी के चार दिन बाद उसने पहले दूल्हे के साथ मारपीट की, उसका कान काट दिया और उसके साथ साथ दुल्हन के घर पर दीवार पर धमकी भरा नोट लिख दिया। उसके छह महीने बाद ये घटना होती है जिसमें भी वही जिक्र होता है कि उस लड़की को घर मत लाना, नहीं तो तेरा मरना तय है, उस लड़की के ऊपर ग्रह नक्षत्र है, वो लड़की अशुभ है, इस तरह की बातें लिखी हुई है। इससे स्पष्ट है शायद पुलिस जो जांच करी, पुलिस जो सूत्रों ने बताया है कि हो सकता है कि लड़की का कोई बॉयफ्रेंड हो, शादी के बाद शायद शादी से वो मंजूर नहीं था, कोई भी हो, किसी का बॉयफ्रेंड हो, शादी अपनी गर्लफ्रेंड की शादी के लिए कोई भी दूसरे लड़के से तैयार नहीं होगा। शादी तो हो गई, शादी होने के बाद उसे लगा कि शायद ये प्रपंच रचकर, ये साजिश रचकर, ये अंधविश्वास की कहानी गढ़कर शायद वो ऐसा कर कर लड़की को अपने मायके में ही रोक सके, ये ऐसा हो सकता है। पुलिस जांच कर रही है, पुलिस इस मामले में क्या कह रही है वो भी आप पुलिस अधिकारी से सुनिए, पुलिस के का कहना क्या है इस एपिसोड को लेकर, इस अंधविश्वास की कहानी को लेकर। अमूमन ऐसा होता है कि chhattisgarh में अंधविश्वास के लेकर जब भी हम खबरें सुनाते हैं तो वहाँ पर नींबू मिर्च, नींबू, नींबू और मिर्च और बंधन और मरी हुई मुर्गी, काली हुई मुर्गी, अक्सर बैगा गुनिया जो लोग होते हैं कि काली मुर्गी लेकर आना, ऐसा एडवाइस देते हैं। chhattisgarh में अंधविश्वास बहुत तेजी से फैल रहा है और पहले से ही चीज़ें हैं, और ये भी एपिसोड कहीं ना कहीं उसी का हिस्सा है। देखने वाली बात यह है कि पुलिस इस मामले का खुलासा कैसे करती है। बिलासपुर पुलिस के सामने ये चैलेंजिंग है कि इस अंधविश्वास की गढ़ी हुई साजिश का खुलासा पुलिस कैसे करती है।
ग्राम देवरी से एक आवेदक राम निवास के द्वारा शिकायत दर्ज कराया गया है कि रात्रि में उसके घर के आंगन में कोई जो है एक नींबू मिर्ची और कुछ धमकी भरा पत्र एक मुर्गा को मारकर फेंक दिया है, जिस पर वो भयभीत है। थाना सीपत का आवेदन प्राप्त हुआ है, जिससे सतर्कता के साथ जांच की जा रही है। कुछ दिवस पूर्व जो है इनके घर में चोरी हुआ था और उसको आवेदक को चोट भी आया था, जिस पर भी जांच की जा रही है। जैसा भी इस जांच पर पाया जाएगा तब शीघ्रता शीघ्र आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।